नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों बड़ी खबर आ रहे है कानपुर से जहाँ पर एक यूवक पर गारी चलाहा कर हत्या कर दी गई जी हाँ पूरा मामला नवस्ता थना छीत का है जहाँ से मिली जानकारी की अनुसार असरफ नाम की यूवक की दुकान के सामने कुछ यूवक बाथरूम कर रहे थे कि जिसको लेकर अशरफ ने उन्हें मना किया लेकिन नशेबाजी की हालत में यूवक दौरा अशरफ को मारा गया जब अशरफ जान बचा कर भादा तब उस पर यूवक ने गारी चला दी अशरफ ने इसकी सूचना अनुराग को दी कि उसे मारा जा रहा है पंकी में होने क कान्वास तेली से पहुचने को लेकर अशरफ के ऊपर गारी चला दी गई जब अस रख ने इसकी सूसना फिर से अनुराग को दी कि उसके ओपर गारी चला दी गई लेकिन जब अनुराग पहुंचते तब तक अशरफ की हत्या कर दी गई आईए आपको सुनाते हैं अनुर का जान बचाने के लिए भागा है तो इसके उपर पार चड़ा के इसको खतम कर दिया कि आज हमारे सामने हैलेट में खतम हो चुका है हम लोग खड़ हुए है इसको पर कार चबाएक है इसका नाम अस्रब है कपूर बैटरी के नाम से क्षोटी सी दुकान है डिपेरिंग करता है अस्रब है कि अश्रब ने फोन किया कपूर भीया यह लोग हमें मार रहा है हमें को बचा नहीं रहा आप किक्ती देर में आजकते हो मैंने कि मैं पंकी से आने में 15-20 मेड लगेगा कि कपूर भीय ने मेरे उपर गाड़ी चला दी है उसकी में पर रिकार्डिंग है आई लेडिस साधी रिकार्डिंग है इसके साथ हमारा चोटा भाई सोनो आया है और हम लोग साथ साथ आये हैं दरोजय का नाम है अमर सिंग जो चोटी विरागनगर में है जो आके यहां स्टेट्मेंट दे रहा है कि मैं चोटी समाल लाओं नहीं हूं कि तदद खराब है हम लोग ने अभी चोटीन चार्ज कोई मिलाया एससपी कोई मिलाने कोशिस की कमिंदर साथ कोई कोशिस की अभी तो यहां कोई की कारवाही नहीं हुई है वो कहते हैं आप सीचीटी फुटेज अपना निकाल लाओं अब वो लड़के की मौत हो चुकी है जो की हाज इमर द दो यहां से इमरे आटाव